हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो देखिए लास्ट लेक्चर में हमने अपनी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को स्टार्ट कर दिया था, ठीक है ना। उसके पोस्टुलेट्स जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो मैंने आपको बता दिए थे कि कैसे क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अंदर हम जो आपका मेटल आयंस होता है और लिगेंड्स है उनको हम पॉइंट चार्ज कंसीडर करते हैं, ठीक है ना। ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग के जरिए आपकी उसमें बॉन्डिंग नहीं होती है, ठीक है ना, ये हमने देखा था, ठीक है। उसके बाद हमने देखा था कि जो आपके डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं, जैसे आपके डी ब्लॉक के पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं आपके पास, ठीक है, वो स्टार्टिंग में आपके डीजनरेट रहते हैं, मतलब आपके सेम एनर्जी लेवल पे रहते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही उसके आसपास एक स्फेरिकली सिमेट्रिकल फील्ड आता है, ठीक है, तो क्या होता है, वो जो आपके ऑर्बिटल्स हैं वो आपके किसी हायर एनर्जी लेवल पे चले जाते हैं, ठीक है। रिपल्शन के जरिए सिस्टम की एनर्जी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, इससे वो हायर एनर्जी लेवल पे चले जाते हैं, लेकिन स्टिल वो आपके डीजनरेट ही रहते हैं, ठीक है। लेकिन जब आपके लिगेंड अप्रोच करता है मेटल की तरफ, ठीक है, जब एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई होता है एक ओरिजिनल में, तो क्या होता है, वो जो आपके ऑर्बिटल्स होते हैं वो स्प्लिट हो जाते हैं आपके दो लेवल्स में, ईजी और टू टी टू जी में, ठीक है, दो आपके एनर्जी लेवल्स में वो डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, ठीक है। उनके जो बीच का जो गैप होता है वो भी हमने देखा था, बेरी सेंटर, उसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, वो हमने देख लिया था, मतलब उसकी वैल्यू क्या होती है, डेल्टा नोट से उसको रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है ना, उसको हम कैलकुलेट भी करते हैं, ठीक है ना, वो आज की क्लास में हम सीखेंगे। तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे आपके क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी को, ठीक है, सी एफ एस सी, जो हमारा टर्म टॉपिक था कल का वो बच गया था, उसको हम आज कंप्लीट करते हैं और स्टार्ट करते हैं आपका crystal field, crystal field stabilizing energy, इसे हम क्या बोलते हैं, सी एफ एस सी, ठीक है। जिस कॉम्प्लेक्स के लिए सी एफ एस सी की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी वो कॉम्प्लेक्स आपका उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा, ठीक है। एक बार कल का जो आपका ऑर्बिटल्स था वो हम एक बार वापस देख लेते हैं, ठीक है ना। ये आपके ऑर्बिटल्स थे, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। स्टार्टिंग में आपके नीचे लेवल पे रहते हैं, उसके बाद जैसे लिगेंड अप्रोच करते हैं सिमेट्रिकल फील्ड में आपके ये हायर एनर्जी लेवल पे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ के बाद में आपके ये दो पार्ट में आपके स्प्लिट हो जाते हैं, ठीक है। ऊपर आपके दो ऑर्बिटल रहते हैं, ठीक है, जिन्हें हम बोलते हैं ईजी, ठीक है। ये वो दो ऑर्बिटल रहते हैं जिनकी lobes along the axis lie करती है, ठीक है। कौन कौन से होते हैं आपके, डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square, ये आपके तीन ऑर्बिटल्स रहते हैं, इनको हम बोलते हैं आपका टी टू जी, क्या बोलते हैं, टी टू जी। या फिर आप देखिए ये रहते हैं आपके D X Y, D Y Z और डी एक्स जेड, जिन्हें हम कंबाइंड फॉर्म में क्या बोलते हैं, टी टू जी सेट, ठीक है। और ये होता है आपका डी जेड स्क्वायर।
और D X square minus Y square, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, ई जी, ठीक है। ये हमने एनर्जी गैप भी देख लिया था, ये तो आपका मीन वैल्यू रहती है, ये मैं आपका मीन एनर्जी लेवल, जिसे हम क्या बोलते हैं, बेरी सेंटर, बेरी सेंटर, या फिर हम क्या बोलते हैं आपका मीन एनर्जी लेवल, या जीरो हम इसको मान सकते हैं, ठीक है। ये अपर वाला पोर्शन पॉजिटिव और नीचे वाला आपका नेगेटिव, ठीक है। ये जो वैल्यू होती थी ये हमने देख ली थी, ये जो एनर्जी डिफरेंस होता है कितना होता है ये आपके डेल्टा नोट से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, या फिर delta O, O stand for आपका ऑक्टाहेड्रल के लिए हम बात करते हैं, ठीक है, या फिर इसे हम टेन डी क्यू भी लिखते हैं, क्लियर है। ये कल तक हमने देख लिया था, ठीक है। एक और चीज़ जो हमने देखी थी कि ये जो आपका एनर्जी डिफरेंस होता है आपके मीन एनर्जी लेवल से अपर एनर्जी वाले लेवल के लिए, ठीक है, ये होता है आपका three by five delta naught, या फिर इसे हम zero point six delta naught भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये वाला जो गैप होता है, ठीक है, ये होता है आपका minus two by five delta naught, या फिर इसको हम बोल सकते हैं आपका zero point four delta naught, ठीक है। ये हमने देख लिया था, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखिए ये जो वैल्यू है इसका मतलब क्या है, जैसे फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एंटर होता है, इलेक्ट्रॉन की हम फीलिंग स्टार्ट करते हैं। देखिए हम पढ़ रहे हैं आपके सी एफ एस सी कि सी एफ एस सी होता क्या है। देखिए जैसे ही फर्स्ट इलेक्ट्रॉन आया, ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ एंटर हो गया, ठीक है। ये जो इलेक्ट्रॉन एंटर हुआ आपके टी टू जी सेट में हुआ है, ठीक है, मतलब ये जो ये आपकी नॉर्मल एनर्जी लेवल है, ठीक है। और जैसे आपका एंटर इस, इस सेट में आपका इलेक्ट्रॉन एंटर होता है, नेगेटिव साइन है यहाँ पे minus two by five delta naught, इसका मतलब क्या है, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये आपके सिस्टम को क्या कर रहा है, एनर्जी एक तो रिलीज कर रहा है, ठीक है। नेगेटिव साइन है मतलब एनर्जी रिलीज हो रही है, ये तो आपके हायर लेवल पे है, मतलब ये तो इंक्रीज एनर्जी लेवल पे, हायर एनर्जी लेवल पे है, ठीक है, मतलब एनर्जी को, सिस्टम की एनर्जी को बढ़ाएँगे, और ये क्या करेंगे, सिस्टम की एनर्जी को कम करेंगे, जो भी मतलब आपका कॉम्प्लेक्स है उसको। तो ये जो एन आपके ऑर्बिटल्स हैं सिस्टम की एनर्जी को बढ़ाएँगे, या फिर हम कह सकते हैं स्टेबिलिटी को कम करेंगे। ये जो इलेक्ट्रॉन है आपके जो नीचे वाले, ये क्या करेंगे, सिस्टम की एनर्जी को डिक्रीज करेंगे और स्टेबिलिटी को क्या करेंगे, बढ़ाएँगे। नेगेटिव साइन यही इंडिकेट करता है कि एनर्जी क्या हो रही है आपकी, रिलीज हो रही है और स्टेबिलिटी गेन हो रही है। अगर हम यहाँ नेगेटिव साइन का इंडिकेशन देखें तो हम क्या कह सकते हैं, नेगेटिव साइन इंडिकेट, ये जो आपका नेगेटिव साइन है, ठीक है ना, हम लिख सकते हैं negative sign indicate the stability, कितने अमाउंट से स्टेबिलिटी हो रही है, वो हो रही है आपके two by five, two by five delta naught, या फिर आप इसे लिख सकते हो zero point four delta naught. मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये आपके सिस्टम को स्टेबलाइज कर रहा है बाय this much energy, मतलब इतनी एनर्जी वो रिलीज कर रहा है, इतनी एनर्जी आपके सिस्टम से क्या हो रही है, कम हो रही है। जितनी एनर्जी कम हो, रिलीज होती है आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी उतनी बढ़ती है, ठीक है। तो इतने अमाउंट से ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, आपके सिस्टम को या जो भी आपका कॉम्प्लेक्स है उसको स्टेबल कर रहा है। तो ये जो एनर्जी होती है इसे हम बोलते हैं क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी, कि कितनी एनर्जी से आपका जो सिस्टम है वो क्या हो रहा है, स्टेबल हो रहा है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन के लिए होगा, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, फिर चार, पाँच, जितने इलेक्ट्रॉन भरे जाएँगे उस हिसाब से हम क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी को कैलकुलेट करेंगे। और जिसके लिए स्टेबलाइजिंग एनर्जी जितनी ज़्यादा होगी वो आपका कॉम्प्लेक्स उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्टेबल होगा, ठीक है ना। ये आपकी पॉजिटिव वैल्यू है, ये आपकी नेगेटिव वैल्यू। नेगेटिव वैल्यू मतलब सिस्टम की एनर्जी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। सिस्टम की एनर्जी अगर डिक्रीज होती रहेगी तो आपके कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी बढ़ती रहेगी, ठीक है। तो मतलब जैसे एक कॉम्प्लेक्स है जिसके लिए सी एफ एस सी की वैल्यू है माइनस टू हंड्रेड और दूसरा कॉम्प्लेक्स है जिसके लिए सी एफ एस सी की वैल्यू है माइनस थ्री हंड्रेड, तो जो माइनस थ्री हंड्रेड है मतलब एनर्जी कितनी किसमें ज़्यादा हुई, माइनस थ्री हंड्रेड वाले में, तो वो आपका कॉम्प्लेक्स क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है ना। तो जितनी ज़्यादा आपकी नेगेटिव वैल्यू होती जाएगी सी एफ एस सी की, आपका जो कॉम्प्लेक्स है वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होता जाएगा, ठीक है। ये होती है आपकी क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी, ठीक है। I think आप लोगों को क्लियर हुआ होगा, ठीक है। ये हुआ फर्स्ट में। अब बात आती है कि इसको हम कैलकुलेट कैसे करें। कैलकुलेट करना बिल्कुल ईजी है। अगर हम बात करें क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी, तो हमें पता है ये जो इलेक्ट्रॉन है नीचे वाले, ये तो क्या करेंगे, सिस्टम को स्टेबल करेंगे। ये वाले इलेक्ट्रॉन सिस्टम को अनस्टेबल करेंगे। तो हम बात करते हैं सी एफ एस सी की, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ जो एनर्जी रिलीज होती है कितनी, टू बाई फाइव, ये हम माइनस साइन इंडिकेट से माइनस साइन के साथ लेंगे, ठीक है ना। Minus two by five delta naught into number of electrons in T two G. जितने ज़्यादा आपके टी टू जी में सेट में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, जैसे एक बढ़ा फिर दो तीन, तो वो क्या करेंगे, आपकी सिस्टम की जो एनर्जी उसको और ज़्यादा डिक्रीज करेंगे। तो सिस्टम की एनर्जी को डिक्रीज करने में मतलब स्टेबिलिटी को बढ़ाने में किनका योगदान है, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो number of electron in T two G into minus two by five delta naught, ठीक है। ये तो स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे। अब ये यहाँ जो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो क्या करेंगे, स्टेबिलिटी को कम करने की कोशिश करेंगे। तो हम लिख सकते हैं यहाँ का एनर्जी गैप कितना है, that is three by five delta naught, इसको मल्टीप्लाई कीजिए number of electrons in E G set, ठीक है। ये होता है आपका सिंपल C F S C calculate करने का फॉर्मूला, जिसके जरिए हम अलग-अलग इलेक्ट्रॉन्स के लिए हम एनर्जी भी अभी कैलकुलेट करेंगे, D one, D two, D three से लेकर डी टेन तक के लिए हम सी एफ एस सी की वैल्यू काउंट करेंगे, ठीक है। ये तो होती है जब आपके पेयरिंग एनर्जी इंक्लूड नहीं होती है, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे पेयरिंग एनर्जी होती है तो पेयर करने के लिए हमें एनर्जी देनी पड़ती है, ठीक है। तो ये वो कंडीशन है जब हमने पेयरिंग कंडीशन, पेयरिंग एनर्जी को इंक्लूड नहीं किया है। तो जनरली अगर क्वेश्चन में पेयरिंग एनर्जी नहीं दी हुई है तो आपको यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। अगर मान लो पेयरिंग एनर्जी दे दी जाए तो अब हम क्या करेंगे, ये तो वो कंडीशन है when pairing energy is not considered, is not considered, ठीक है। जनरली आपको नहीं दी जाती, लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में पेयरिंग एनर्जी दे दी जाती है तो उसको आपको यहाँ ऐड करना पड़ेगा। तो उस कंडीशन में आपके सी एफ एस सी की वैल्यू क्या होगी, that is minus two by five delta naught into number of electrons in T two G set plus three by five delta naught into number of electron in E G set plus pairing energy, ठीक है। अगर एक पेयर हुआ तो उसके लिए पी, सेकंड पेयर हो गया तो उसके लिए टू पी, थर्ड पेयर हो गया तो उसके लिए थ्री पी। तो हम लिख सकते हैं P into number of pairs, number of pairs, आपके कितने पेयर्स बनते हैं, ठीक है। अगर एक के लिए पी है तो अगर दो पेयर है तो टू से मल्टीप्लाई कर दो टू पी, तीन पेयर है तो थ्री पी, ठीक है ना, क्योंकि ये हमें एनर्जी देनी पड़ती है, ठीक है ना। देनी मतलब हमें नहीं देनी पड़ती, ये सिस्टम से ही ले लेता है, ठीक है। तो इसको हमें ऐड करना पड़ेगा, ठीक है ना, ये रिलीज नहीं होती है, ठीक है, इसलिए इसका साइन हमेशा पॉजिटिव आएगा। ये आपकी एनर्जी रिलीज होती है, ये आपको देनी पड़ेगी, ठीक है ना। इससे तो आपकी सिस्टम में स्टेबिलिटी बढ़ती है और इससे क्या होगा, आपकी स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूले हैं आपके, दो फॉर्मूले हैं। जब आपको पेयरिंग एनर्जी कंसिडर करनी है तो ये आपको फॉर्मूला काम में लेना है, जब आपके पेयरिंग एनर्जी नहीं दी हो तो आपको ये फॉर्मूला काम में लेना है, ठीक है। यहाँ एक और पॉइंट हम ये भी लिख सकते हैं, more negative, more negative is the value of, more negative is the value of C F S C. जितनी ज़्यादा उसकी नेगेटिव वैल्यू होगी, ठीक है ना, the complex will be, the complex will be more stable. मतलब आपके एक केस में तो, एक कॉम्प्लेक्स के केस में तो आपके minus two hundred energy release हुई, ठीक है, और एक केस में आपके minus three hundred energy release हुई, ठीक है।
तो जिसकी ज़्यादा वैल्यू होगी सी एफ एस सी की, मतलब माइनस थ्री हंड्रेड ज़्यादा है, ठीक है ना, माइनस साइन तो इंडिकेट करता है एनर्जी रिलीज को, ठीक है, अमाउंट कितना ज़्यादा है थ्री हंड्रेड, मतलब थ्री हंड्रेड एनर्जी रिलीज हुई है, तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। मतलब वो जो आपके कॉम्प्लेक्स है उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा कहाँ पे हैं, आपके नीचे वाले लेवल में, इसलिए आपकी एनर्जी रिलीज ज़्यादा हो रही है। तो ये वाले जो कॉम्प्लेक्स हैं आपके ऑर्बिटल्स हैं, ये स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे, स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे तो आपका कॉम्प्लेक्स क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा, सी एफ एस सी की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा आएगी, ठीक है। ये चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी, क्लियर है। ये होती है आपकी क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी, ठीक है। अब हम एक एक कैलकुलेट करेंगे कि डी वन के लिए वैल्यू क्या होगी, D two, D three, D four, five, six, seven, eight, nine, ten. उनके लिए जैसे जैसे हम इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करते हैं आपके लिए क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी की वैल्यू क्या क्या आती है, ठीक है। ये फॉर्मूला है जो अपने को काम में लेना है, ठीक है, क्योंकि पेयरिंग एनर्जी जो होती है आपके एक्सपेरिमेंट के थ्रू हमें प-, पता चलती है, ठीक है ना, इसलिए हम नॉर्मल कंडीशन में आपके सी एफ एस सी का यही फॉर्मूला काम में लेते हैं, ठीक है, क्लियर है। इसको एक बार आप नोट कर लीजिए, फिर हम पढ़ते हैं आपके डी वन से लेके डी टेन के लिए सी एफ एस सी की वैल्यू क्या क्या होगी, ठीक है, एक बार आप इसे नोट कीजिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अपनी इलेक्ट्रॉन्स की फीलिंग, ठीक है, आपके ऑक्टाहेड्रल हेड हेड्रल कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। देखिए electron distribution in octahedral complex, octahedral complex कैसे हम इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं आपके ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में, ठीक है ना। इसको हम दो पार्ट में कर डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। देखिए फर्स्ट पार्ट में आप लिखोगे number of D electrons, number of D electrons, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे आपका arrangement, arrangement in weak field ligand के केस में क्या होगा, और यहाँ हम फाइंड आउट करेंगे आपके सी एफ एस सी की वैल्यू क्या आती है, ठीक है। सेम टू सेम हम राइट में भी करेंगे आपका नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। उसके बाद arrangement in strong field ligand, मतलब दोनों केस में हम देखते हैं सी एफ एस सी की वैल्यू क्या आती है, ठीक है। ये आपका सी एफ एस सी, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब देखिए बात करते हैं आपके डी वन के कॉन्फ़िगरेशन के लिए। किसके लिए? डी वन के कॉन्फ़िगरेशन के लिए अगर हम बात करें, अरेंजमेंट कैसा होगा, देखिए ये आपके टी टू जी सेट है और एक आपका ई जी सेट है। ये आपका लोअर लेवल पे, ये आपका हायर लेवल पे, ठीक है ना। ये सभी के लिए होगा, ठीक है ना। तो मैं आप एक बार सभी के लिए बना देता हूँ, ठीक है ना, ताकि बाद में अपने को क्या करना पड़े, केवल इलेक्ट्रॉन्स की फीलिंग करनी पड़े। T to ji E जी, ये आपका डी थ्री, ये आपका डी फोर और ये आपका डी फाइव, ठीक है। सेम टू सेम हम बनाएंगे आपके स्ट्रॉन्ग फील्ड के लिए। ये आपका डी वन, डी टू, ये आपका डी टू, ठीक है, डी फोर और ये आपका डी फाइव, ठीक है। तो देखिए अब हम कैसे इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करते हैं और सी एफ एस सी की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। सी एफ एस सी का फॉर्मूला क्या होगा आपका, माइनस टू बाई फाइव, या हम लिख सकते हैं minus point four into number of electrons in T two G plus zero point six, ठीक है, zero point six into number of electrons in T two G set. ये आपका ई जी सेट रहेगा, ठीक है। टी टू जी सेट आपका ई जी सेट ऊपर रहेगा, टी टू जी सेट नीचे रहेगा। तो टी टू जी सेट में आपके काउंट होंगे टी टू जी और number of electrons in E G set, ठीक है। क्लियर है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब देखिए डी वन के लिए अगर हम बात करें, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ फिल होगा, एक इलेक्ट्रॉन भी यहीं फिल होगा, ठीक है। कहाँ गया ये आपके टी टू जी, इसे हम रिप्रेजेंट भी करते हैं, ये आपका टी टू जी वन और ई जी जीरो, इस तरह से रिप्रेजेंट भी किया जाता है, ठीक है ना, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, एनर्जी की वैल्यू क्या होगी आपके zero point four minus zero point four, ये तो आपके ई जी की वैल्यू जीरो ही होगी, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
और ये आपके डेल्टा नोट, ठीक है। यहाँ पे लिए यहाँ भी सेम होगी वैल्यू आपके किसमें जा रही है, टी टू जी सेट में जा रही है, ई जी की वैल्यू जीरो है, यहाँ पे भी वैल्यू क्या आएगी आपके minus zero point four delta naught, ठीक है, क्लियर है। डी टू वन टू, यहाँ पे भी आपके दो इलेक्ट्रॉन सेम रहेंगे, ठीक है। पॉइंट फोर इंटू टू ये कितनी होगी आपके पास, minus zero point eight delta naught, यहाँ पे भी सेम है minus zero point eight delta naught, clear है। डी थ्री को का अगर हम केस लें तो तीनों में आपके एक एक इलेक्ट्रॉन फिल हो गए, यहाँ पे भी आपके तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन फिल हो गए, ठीक है। तो point four into three that is minus one point two delta naught, ठीक है। यहाँ पे भी आपके minus one point two delta naught, ठीक है। अब बात आती है आपके फोर्थ में, ठीक है। जैसा कि हमने पहले भी देखा था कि D one D two D three में आपके पेयरिंग नहीं होती है, ठीक है ना। हमने वीबीटी में यूज़ किया था इस चीज़ को, ठीक है ना, कि D one D two D three में पेयरिंग नहीं होती है, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है आपका D two S P three, ठीक है ना। रिकॉल करना चीज़ों को, ठीक है। ये आपका फोर्थ, ये आपका वीक फील्ड लिगेंड, हमने पहले देख लिया कि वीक फील्ड लिगेंड के केस में पेयरिंग नहीं होती है, फोर्थ में जाएगा, ठीक है। यहाँ अगर हम एनर्जी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, point four into number of electron three, ये आया आपकी माइनस वन पॉइंट टू, ठीक है। वन इंटू पॉइंट सिक्स, ये आपकी पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो minus one point two plus zero point six, value आएगी आपके पास minus zero point six delta naught, ठीक है। डी फोर यहाँ लेंगे हम, वन टू थ्री। अब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के केस में क्या होती है, पेयरिंग होती है। पेयरिंग होगी तो आपका एक इलेक्ट्रॉन और इसमें चला गया, ठीक है। Four into minus point four, easy वाले तो जीरो है, तो four into minus point four ये हुआ आपके पास minus one point six delta naught. Although ये जो वैल्यू आएगी वन पॉइंट सिक्स से कम आएगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको पेयरिंग एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है ना। लेकिन हम उसको कंसिडर नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर कंसिडर भी करें तो माइनस वन पॉइंट से वन पॉइंट सिक्स से गिर के point six point zero point six तक तो नहीं आ सकती, ठीक है ना, उससे तो कम ही आएगी, ठीक है। हो सकता है माइनस वन पॉइंट फाइव आ जाए, ठीक है ना, तो, तो भी इससे तो ज़्यादा ही है, क्लियर है ना। ये हुआ आपका D four electronic configuration. D five की अगर हम बात करें, ठीक है, one two three four five, point four into three ये हुआ आपका माइनस वन पॉइंट टू, ठीक है। टू इंटू पॉइंट सिक्स ये हुआ आपका पॉइंट सिक्स इंटू टू, ये भी हुआ आपका वन पॉइंट टू, तो one point two plus minus one point two ये हुई जीरो। डी फाइव के केस में आपके सी एफ एस सी की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो, ठीक है। यहाँ देखिए वन टू थ्री पेयरिंग होगी, फोर्थ फिफ्थ, ई जी आपका जीरो है, ठीक है, फाइव इंटू पॉइंट फोर कितना हुआ टू, तो minus two point zero delta naught, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, वीक फील्ड लिगेंड और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के केस में सी एफ एस सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसके ऊपर, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। आपको फॉर्मूला याद रहेगा तो आप अरेंजमेंट से स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो या वीक फील्ड लिगेंड हो, किसी के लिए भी सी एफ एस सी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है ना। ये मैंने आपको बता ही दिया अरेंजमेंट, ठीक है। ये टी टू जी वन है, ई जी जीरो है। अगर इसको रिप्रेजेंट करना हो तो कैसे रिप्रेजेंट करूंगा मैं, आपका टी टू जी, इसमें कितने फोर इलेक्ट्रॉन होंगे, ये आपका ई जी जीरो, ठीक है ना, ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ रिप्रेजेंट करना हो तो T two G three E G two, ठीक है। इसको आप नोट कीजिए, फिर हम पढ़ते हैं आपके सिक्स से लेके टेन के लिए, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए, ओके। देखिए अब हम पढ़ते हैं आपके D six seven eight nine और टेन के लिए, ठीक है। अगर हम बात करें उनके लिए कैसे हम एनर्जी को वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। अगर डी सिक्स की बात करें, सिक्स सेवन एट नाइन और टेन, ठीक है। यहाँ पे आपका six seven eight nine and ten, ठीक है। सिक्स इलेक्ट्रॉन, तो one two three four five, अब जाके आपके पेयरिंग स्टार्ट होगी, क्लियर है। फोर इंटू पॉइंट फोर कितना हुआ, माइनस वन पॉइंट सिक्स, ये माइनस वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। Two into point six that is one point two, तो minus one point six plus one point two कितना आया, minus point four, same value है, ठीक है। यहाँ चलिए वन टू थ्री पेयरिंग होगी, फोर फाइव सिक्स, क्लियर है। सिक्स इंटू पॉइंट फोर कितना हुआ, minus two point four, minus two point four. Easy में आपके जीरो है, कोई दिक्कत नहीं है, ये जीरो। वैल्यू कितनी आएगी आपकी, minus two point four delta naught, clear है। सेवन्थ केस ले लीजिए, one two three four five six seven, clear है। फाइव इंटू पॉइंट फोर कितने हुई वैल्यू, ये हुई minus two point zero. Two into six point six that is one point two, तो two minus one point two कितना हुआ आपका zero point eight, same value आएगी। फिर यहाँ पे लें वन टू थ्री फोर, पेयरिंग होगी यहाँ पे फोर फाइव सिक्स और ये आपका सेवन्थ, ठीक है। सिक्स इंटू पॉइंट फोर कितना हुआ, minus two point four, one into point six ये आपका पॉइंट सिक्स, कितनी वैल्यू आएगी वन पॉइंट एट, माइनस में one point eight delta naught, clear है। एट्थ कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, one two three four five six seven eight, यहाँ पे देखिए eight, one two three four five six seven eight, कुछ चमका हम्म डी एट का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे दोनों के केस में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, सेम है। मतलब डी एट जब भी आपके कॉम्प्लेक्स में आएगा आपके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे हमेशा, चाहे वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो या आपका वीक फील्ड लिगेंड हो। इसलिए मैंने आपको एक एग्जांपल करवाया था निकिल का, N I N S three whole six two plus वाला, ठीक है, जहाँ पे निकिल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आता है थ्री डी एट, ठीक है ना। निकिल का एक एग्जाम्पल है, आप देखना थ्री डी एट आता है, वहाँ पे अमोनिया को हम वीक फील्ड की तरह वर्क करते हैं, ठीक है ना, मतलब उसमें हम पेयरिंग नहीं करते, चाहते हैं तो हम पेयरिंग कर सकते हैं क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, तो दो इलेक्ट्रॉन एक में होकर आपके पास एक डी फ्री हो सकता था, बट हमने वहाँ पे उसको वीक फील्ड की तरह वर्क किया और वहाँ पे पेयरिंग नहीं की। कुल मिला के वही रीजन है कि आप वीक फील्ड हो या फिर स्ट्रॉन्ग फील्ड हो, अगर आपके पास डी एट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है तो वो जो कंपाउंड होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, वो नेचर में आपके पैरामैग्नेटिक होगा, ठीक है, और उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपके पास रहेंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ से प्रूफ होती है, ठीक है। इसके लिए अगर हम एनर्जी की वैल्यू फाइंड आउट करें तो सिक्स इंटू पॉइंट फोर कितना हुआ, माइनस टू पॉइंट फोर, ठीक है। Two into one point point six ये हुआ वन पॉइंट टू, तो ये हुआ minus one point two, same आएगी, ठीक है। डी एट की बात करें, यहाँ पे भी वैल्यू सेम ही आएगी, ठीक है ना, क्योंकि दोनों में कॉन्फ़िगरेशन सेम ही है, ठीक है। डी नाइन की बात करें हम, ठीक है, डी नाइन के केस में क्या होगा आपका, ये पुरानी है, इसको मैं हटा, हाँ ठीक है, ठीक है ना, पुरानी वैल्यू को आप हटा देना, ठीक है ना, जो नई वैल्यू है उसको रखना, ठीक है। नाइन के केस में one two three four five six seven five six seven, ये एट, ये आपका नाइन, यहाँ पे भी आपका सिक्स सेवन एट और नाइन, सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, यहाँ पे भी आपका इलेक्ट्रॉन बचता है, ठीक है ना, पेयरिंग नहीं होती है, पैरामैग्नेटिक होता है नेचर में, ठीक है। यहाँ हम सी एफ एस सी की वैल्यू निकालें तो सिक्स इंटू पॉइंट फोर यह माइनस टू पॉइंट फोर, ठीक है, थ्री इंटू पॉइंट सिक्स ये हुआ आपके पास वन पॉइंट एट, कैलकुलेट करोगे तो माइनस पॉइंट सिक्स ही आएगी, ठीक है। यहाँ पे भी वैल्यू कितनी आएगी, पॉइंट सिक्स ही आएगी, ठीक है ना, सेम आएगी क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम है आपका, ठीक है। यहाँ हम बात करें, ये जो टी टू जी ई जी है पहले वाले के लिए, ठीक है ना, इनको हटा देना आप, जो रिप्रेजेंटेशन किया है पहले वाले के लिए था वो, ठीक है ना, रिप्रेजेंटेशन हटा देना आप। डी टेन के लिए हम बात करें तो सभी इलेक्ट्रॉन फिल हो जाएंगे, सभी ऑर्बिटल आपके फिल हो जाएंगे कंप्लीट। तो देखिए पॉइंट फोर इंटू सिक्स ये आएगी पॉइंट टू पॉइंट फोर, कितनी वैल्यू आएगी आपके पास, माइनस टू पॉइंट फोर। यहाँ आप देखोगे तो फोर इंटू पॉइंट सिक्स कितनी आएगी, टू पॉइंट फोर, तो वैल्यू क्या आएगी, जीरो। यहाँ पे भी आपके वैल्यू क्या आएगी, जीरो।
क्लियर है? तो इस तरह से हम अरेंजमेंट करते हैं आपके इलेक्ट्रॉन्स का जो फीलिंग होती है, चाहे वो वीक फील्ड हो या स्ट्रॉन्ग फील्ड हो, आप सी एफ एस सी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान रखनी है, ये फॉर्मूला है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे दिया जाए, आपको ध्यान रखना है स्ट्रॉन्ग फील्ड के केस में क्या होगा, वीक फील्ड के केस में क्या होगा। स्ट्रॉन्ग फील्ड है तो पेयरिंग कर दो, ठीक है, टी टू जी और ई जी में उसको पहले डिवाइड कर दो। उसके बाद ऑक्टाहेड्रल की बात करें हम, स्ट्रॉन्ग फील्ड है टी टू जी और ई जी में उसको डिवाइड कर दो पहले, ठीक है। उसके बाद जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है पहले टी टू जी में भरो और पेयरिंग करनी है, स्ट्रॉन्ग फील्ड है तो पेयरिंग करो, उसके बाद आगे मूव करो। वीक फील्ड है तो पेयरिंग नहीं होगी, पहले पूरे भरे जाएँगे पांचों, उसके बाद आपकी पेयरिंग होगी, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, ठीक है। उसके बाद आप किसी भी डी कॉन्फ़िगरेशन में किसी भी इलेक्ट्रॉन का आप क्या निकाल सकते हो, सी एफ एस सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। I hope ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा, ठीक है। ओके, तो ये थी अपनी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी किसमें, जब आपका ऑक्टाहेड्रल फील्ड होता है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे आपकी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, ठीक है, वो पढ़ेंगे हम टेट्राहेड्रल फील्ड के लिए, ठीक है। इसको एक बार आप नोट कर लीजिए, फिर हम उसके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए। ओके, I hope ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। अब हम बात करते हैं आपके स्प्लिटिंग इन टेट्राहेड्रल फील्ड में, ठीक है। देखिए स्प्लिटिंग इन टेट्राहेड्रल फील्ड, देखिए इसको फिर समझते हैं हम। एक मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूँ आपके लिए, ठीक है ना, ताकि अच्छे से समझ में आए। ये आपका क्यूब है, ठीक है, ठीक है। ये आपकी, ये आपका सेंट्रल मेटल है, ठीक है, और ये आपकी एक्स एक्सिस, ये आपकी वाई एक्सिस और ये आपकी जेड एक्सिस, ठीक है। सिमिलर आपके यहाँ पे क्या होगी, आपके वाई होगी, यहाँ पे आपकी एक्स और यहाँ पे आपकी जेड, ठीक है। देखिए ये सेंट्रल मेटल एटम है, ठीक है ना। अगर हम मुझे ऑक्टाहेड्रल फील्ड के बारे में बात करें, ठीक है, आपके टेट्राहेड्रल फील्ड के बारे में बात करें, तो आपके जो लिगेंड्स होंगे, ठीक है ना, मेट, आपके जो लिगेंड्स सेंट्रल मेटल को अप्रोच करेंगे, ठीक है, टेट्राहेड्रल हेड्रल आपकी जो पोजीशन है वहाँ पर होंगे। एक एटम मैंने यहाँ रख दिया, ठीक है, या फिर एक एटम यहाँ रख दिया, एक यहाँ पे रख दिया, एक मैंने रख दिया यहाँ पे और एक रख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब इनकी पोजीशन देखिए, ये आपके टेट्राहेड्रल फील्ड हो गया, ठीक है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, ये आपका टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, ठीक है। यहाँ पे बीच में आपका सेंट्रल मेटल एटम, ठीक है, तो यहाँ पे भी आपका लिगेंड है, ठीक है, ये आपका लिगेंड, ये आपका लिगेंड और ये आपका लिगेंड, ठीक है। लिगेंड्स आपके सेंट्रल मेटल एटम को अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है ना। अब देखिए लास्ट वाली जो कंडीशन थी आपके ऑक्टाहेड्रल की, उसमें क्या था, जो लिगेंड अप्रोच कर रहे थे सेंट्रल मेटल एटम को वो अलोंग the axis कर रहे थे, लेकिन इस केस में क्या है, आपके टेट्राहेड्रल के केस में जो लिगेंड अप्रोच कर रहे हैं सेंट्रल मेटल एटम को, वो बिटवीन the axis कर रहे हैं, एक्स और वाई इन दोनों के बीच में है, यहाँ पे वाई और एक्स इसके बीच में ये लिगेंड, ये लिगेंड आपका फिर से जेड और वाई के बीच में, और ये लिगेंड आपका फिर से एक्स और वाई के बीच में, ठीक है ना। तो वो लोब्स, वो लोब्स जिनकी एक्सिस या वो आपके ऑर्बिटल्स जिनकी लोब्स अलोंग द एक्सिस नहीं, जो बिटवीन द एक्सिस लाई करेगी इस पर, वहाँ पे आपको रिपल्शन फील होगा, ठीक है ना। डी में आपने पता था, डी ऑर्बिटल्स में आपके डी सबशेल में आपके पांच ऑर्बिटल थे, ठीक है ना, D X Y, D Y Z और आपका डी एक्स जेड, ठीक है, और एक था, दो, एक सेट था आपका डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square, ठीक है। ये आपके ये जो तीन सेट है, ये जो आपका सेट है तीन ऑर्बिटल्स का, ठीक है ना, ये आपके बिटवीन द एक्सिस लाई करते हैं, ये आपके अलोंग द एक्सिस लाई कर रहे थे, इसलिए ये जो सेट था ईजी लास्ट टाइम में पहले ऊपर था ऑक्टाहेड्रल में, क्यों? क्योंकि रिपल्शन ज़्यादा हो रहा था, रिपल्शन की वजह से एनर्जी इंक्रीज हो रही थी। इस केस में क्या होगा, ये जो आपके तीन सेट रहेंगे टी टू जी वाले, टी टू जी वाले, ये आपका ईजी सेट, ठीक है। अब जो टी टू जी वाले सेट्स हैं, क्योंकि इनकी लोब्स लाई करेगी आपके अलोंग बिटवीन द एक्सिस, ठीक है, बिटवीन द एक्सिस लाई करेगी, तो इस बार रिपल्शन होगा टी टू जी सेट में और इनकी एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी। लास्ट क्लास, लास्ट केस में क्या था आपका, ये आपके डी और डी आपके ऑर्बिटल्स थे, ठीक है, ठीक है, सिमेट्रिक फील्ड की वजह से इसकी पहले तो क्या होगी, एनर्जी इंक्रीज होगी, ठीक है, क्लियर है, एनर्जी इंक्रीज होगी सिमेट्रिक फील्ड की वजह से, ये आपका डी ऑर्बिटल्स, ठीक है। अब जैसे ही लिगेंड अप्रोच करेगा वापस ये स्प्लिटिंग स्प्लिट होगा आपके दो पार्ट में, और इस बार आपके रिपल्शन किसमें होगा ज़्यादा, टी टू जी वाले में। क्यों? क्योंकि इनकी जो एक्सिस लाई करती है वो बिटवीन the axis करती है, ठीक है। तो आपके जो टी टू जी वाले सेट हैं तीन ऑर्बिटल्स, वो इस बार आपके हायर एनर्जी लेवल पे रहेंगे और डाउन में आपके रहेंगे आपके ई जी वाले ऑर्बिटल्स, ठीक है। और ये बीच में आपका मीन एनर्जी लेवल, ठीक है, या इसे हम बोलेंगे बेरी सेंटर, बेरी सेंटर, या फिर आपका मीन एनर्जी लेवल, ठीक है। वही सेम जो आपका डिफरेंस होता था एनर्जी में डिफरेंस, वहाँ पे डेल्टा ओ था, यहाँ पे हम बोलेंगे इसे delta T, T stand for tetrahedral, ठीक है। वहाँ पे क्या था, डेल्टा ओ, ओ मतलब आपका ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। ये आपका क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग हो गई, ठीक है, क्लियर है। वहाँ पे जो ये एनर्जी डिफरेंस था वहाँ पे अलग था, यहाँ पे अलग रहेगा। वहाँ पे आप देखोगे तो डाउन में आपका टू बाई फाइव था, कितना था, टू बाई फाइव, यहाँ पे रहेगा आपका three by five delta naught, और अप साइड में रहेगा आपका two by five delta T, ये भी डेल्टा टी रहेगा, ठीक है ना। ये आपका पॉइंट फोर, इसे हम माइनस पे भी शो करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि ये नेगेटिव पार्ट में है, ठीक है, वो मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो इस टाइप से आपके आपके जब टेट्राहेड्रल फील्ड होगा तब आपकी स्प्लिटिंग होगी, वैल्यू जस्ट रिवर्स हो गई है, ठीक है ना। जहाँ पहले टी टू जी नीचे था ऑक्टाहेड्रल में, वहाँ टी टू जी ऊपर है, और जहाँ ई जी ऊपर था वहाँ इस बार ई जी ई वाला, ई जी वाला है वो आपके ऑर्बिटल नीचे की तरफ है, ठीक है। वैल्यू लास्ट में आपके थ्री बाई फाइव ऊपर की तरफ थी, इस बार थ्री बाई फाइव आपके नीचे की तरफ है, ठीक है ना। और एक और चीज़, ये जो डिफरेंस होता है एनर्जी का जो गैप होता है डेल्टा टी, इसकी वैल्यू आपके जो डेल्टा ओ होता है आपके ऑक्टाहेड्रल फील्ड की एनर्जी उससे कम होती है, ठीक है ना। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान रखनी है। The value of, हम लिख सकते हैं the value of delta T, ये हम आगे चल के प्रूफ भी करेंगे, ठीक है ना, is less than delta O. और डेल्टा टी की जो वैल्यू होती है वो होती है around four by nine delta O, ठीक है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्लियर है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्लियर है, ठीक है। इसकी अगर थ्योरी लिखना चाहो तो आप थ्योरी भी लिख सकते हो, ठीक है ना। मैं यहीं लिख देता हूँ इसकी theory. In case of tetrahedral field the ligands, the ligands approaches, the ligands approaches the central metal atom from between the axis and, and due to this, due to this the orbitals, the orbitals whose lobes, whose lobes lie between the axis will feel more repulsion, will feel more repulsion and their energy will increase, their energy will increase, ठीक है ना। तो ये आपकी थ्योरी भी हो गई, ठीक है, जो आपको ध्यान रखनी है, क्लियर है। इसे आप नोट कीजिए, फिर इसी के ऊपर कुछ और बात हम करते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए। ओके, तो I hope ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। देखिए आपके टेट्राहेड्रल फील्ड में क्या है, ये जो आपकी एनर्जी गैप है, ठीक है ना, ये क्या होता है, कम होता है, जबकि ऑक्टाहेड्रल में आपके ये जो एनर्जी गैप होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है ना। ये चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना, क्योंकि इससे होगा क्या, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा कि अगर मान लो आपको फोर इलेक्ट्रॉन फिलअप करना है, ठीक है ना, तो आप या तो यहाँ पे फिलअप कर सकते हो या फिर दोनों की पेयरिंग यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे एनर्जी गैप जो होता है वो डिफरेंस कम होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन प्रीफर कहाँ करता है, ऊपर हायर एनर्जी लेवल पे वो चला जाता है, क्योंकि ये जो एनर्जी गैप है कम होता है, इसलिए यहाँ पे टेट्राहेड्रल फील्ड में आपके जो पेयरिंग होती है, पेयरिंग नहीं होती है, ठीक है ना। आपके एक एक इलेक्ट्रॉन हर एक ऑर्बिटल में फिलअप होता है, जैसे आपके ऑक्टाहेड्रल फील्ड में हो रहा था कि वीक फील्ड लिगेंड के लिए अलग और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के लिए अलग हो रही थी, ठीक है ना।
जो हम फिलअप कर रहे थे इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स में ये जो स्प्लिटिंग एनर्जी होती है, ठीक है ना, ये क्या होती है, कम होती है। मैं आपको बता चुका हूँ the value of splitting energy, ये क्या है आपकी डेल्टा टी आपकी स्प्लिटिंग एनर्जी है, ठीक है, इसकी वैल्यू होती है कम, इसलिए इलेक्ट्रॉन प्रेफर क्या करता है कि वो ऊपर वाले टी टू जी ऑर्बिटल्स में एंट्री ले लेता है, ठीक है ना, क्योंकि अगर पेयर होगा तो आपको पेयरिंग एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है ना, तो पेयरिंग एनर्जी जो होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है, क्योंकि आपकी स्प्लिटिंग एनर्जी कम है तो पेयरिंग हो नहीं पाएगी, ठीक है ना, इसलिए इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, इसे आप नोट करके लिख भी सकते हो। In case of tetrahedral field, in case of tetrahedral field the splitting energy, the splitting energy is less, or we can say is low, so the electron, so the electron prefer, prefer to fill in T2g orbitals, T2g orbitals. In case of tetrahedral field, the splitting energy is low, so the electron, so the electron prefer to fill in T2g orbitals without pairing, ठीक है ना, without, without pairing in EG orbitals, ठीक है ना। तो जैसा हमने वहाँ देखा था आपके ऑक्टाहेड्रल फील्ड में कि लो स्पिन और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स फॉर्म होते हैं, यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, चाहे वीक फील्ड हो या स्ट्रॉन्ग फील्ड हो, आपको केवल एक एक इलेक्ट्रॉन ही फिलअप करना है, ठीक है, 1 2 3 4 5, फिर आपका जब 6 इलेक्ट्रॉन आएगा तब वो यहाँ पे एंटर होगा, ठीक है ना, तब आपके पेयरिंग स्टार्ट होगी, ठीक है ना। तो ये पॉइंट भी हम लिख सकते हैं, ठीक है ना, without T two G orbitals without pairing in E G orbitals, ठीक है ना। In case of tetrahedral field there is no low spin complex or high spin complex in either, in either case of strong field ligand or weak field ligand, ओके, तो देखिए ये होती है आपकी स्प्लिटिंग किसमें, टेट्राहेड्रल फील्ड के केस में, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं आपके स्प्लिटिंग एनर्जी, ठीक है ना, crystal field stabilization energy C F S E, ठीक है ना। इसके लिए भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं, एक बार आप इसे नोट कर लीजिए। ओके, देखिए अब हम बात करें आपके क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी की, अगर हम बात करें सी एफ एस ई, ठीक है, जैसे हमने आपके ऑक्टाहेड्रल के लिए फाइंड आउट की थी वैसे ही हम आपके टेट्राहेड्रल के लिए भी फाइंड आउट करेंगे, ठीक है ना। तो crystal field stabilizing energy C F S E, ठीक है। देखिए क्या फॉर्मूला होगा आपका सी एफ एस ई का, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये तो आपको क्या करेंगे, डीस्टेबलाइज करेंगे, ठीक है ना, स्टेबिलिटी को कम करेंगे। Two by five into delta T into number of electrons in T two G set, ठीक है, प्लस ये आपके minus three by five into delta T into number of electrons in E G set, ठीक है। इस फॉर्मूले से हम क्या कर सकेंगे, आपके सी एफ एस सी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। चलिए ट्राई करते हैं और फाइंड आउट करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे अपने को दोनों अलग-अलग कैलकुलेट नहीं करनी, जैसे हमने ऑक्टाहेड्रल के केस में किया था कि वीक फील्ड के केस में अलग और स्ट्रॉन्ग फील्ड के केस में अलग, वैसा नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है ना। ये जो एनर्जी गैप होता है इस कम होता है इस केस में, ठीक है ना, इसलिए आपके पेयरिंग नहीं होती, चाहे वीक फील्ड हो या स्ट्रॉन्ग फील्ड हो, कोई पेयरिंग नहीं होगी, एक एक इलेक्ट्रॉन फिलअप किया जाएगा, ठीक है। डी वन अगर हम बात करें, D one electronic configuration E G पहले, ठीक है, और उसके बाद आपका टी टू जी, ठीक है। अगर हम बात करें आपके सी एफ एस सी की वैल्यू की, I hope ये आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है ना। अगर हम बात करें आपके डी वन के लिए, कहाँ इलेक्ट्रॉन जाएगा, ई जी में पहले जाएगा, ठीक है। टी टू जी की वैल्यू जीरो, तो पॉइंट ये है थ्री बाई फाइव मतलब पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो सी एफ एस सी की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास, zero point six delta T, clear है। ये आपका वन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। डी टू की हम बात करें, डी टू में भी आपके दो इलेक्ट्रॉन फिलअप हो जाएंगे, ठीक है, ई जी में, और ये टी टू जी आपका खाली रहेगा, तो टू इंटू पॉइंट सिक्स ये कितना आएगा, minus one point two delta T, ठीक है। डी थ्री की हम बात करें तो पेयरिंग तो होने वाली है नहीं, ठीक है, तो वन टू एंड थ्री, ठीक है। अब इजी टी टू जी में आपके एक इलेक्ट्रॉन चला गया, ठीक है, तो ये है पॉइंट फोर और ये है आपका two into point six that is minus one point two, तो कितना आएगा net value zero point zero eight, zero point eight delta T, ठीक है। डी फाइव के लिए हम बात करें, डी फोर के लिए हम बात करें, One two three four. E G ये कितना है? Three by five, point six into two minus one point two और ये point four into two point eight, ये फिर से वैल्यू आएगी आपके minus zero point four delta T, ठीक है। अगर हम डी फाइव की बात करें, one two three four five, two into point six ये हुआ माइनस वन पॉइंट टू और थ्री इंटू पॉइंट फोर ये हुआ वन पॉइंट टू। नेट वैल्यू आपकी कितनी आ रही है? जीरो आ रही है, ठीक है, क्लियर है। देखिए अब हम बात करें आपके डी सिक्स से लेके डी टेन तक के लिए। डी सिक्स के लिए हम फाइंड आउट करते हैं डी सिक्स, ठीक है, ये आपका ई जी सेट और ये आपका T two G set. One two three four five, यहाँ पे आपके पेयरिंग होना स्टार्ट हो गए। तो ई जी में आपके कितने हैं? Three, three into point six minus one point eight और थ्री इंटू पॉइंट फोर ये हुआ वन पॉइंट टू, ठीक है। तो नेट वैल्यू है zero point six delta T, clear है। डी सेवन की हम बात करें, one two three four five six seven, point six into four तो ये हुआ माइनस टू पॉइंट फोर, ठीक है। थ्री इंटू पॉइंट फोर ये हुआ one point two, net value minus one point two delta T, clear है। डी एट वो आपका ई जी, ये आपका T two G, one two three four five six seven eight, clear है। तो फोर इंटू पॉइंट सिक्स ये हुआ minus two point four, four into point four ये हुआ one point six, net value zero point eight delta T, ठीक है। डी नाइन सेम आपका ई जी और ये आपका टी टू जी, ठीक है। One two three four five six seven eight nine, ये हुआ माइनस टू पॉइंट फोर, ये हुआ फाइव इंटू आपका T two G, five into point four ये हुआ two, net value minus zero point four delta T, ठीक है। डी टेन के लिए अगर हम बात करेंगे तो डी टेन में वैल्यू क्या आएगी आपकी जीरो।
five six seven eight nine ten, value क्या आएगी ज़ीरो, ठीक है ना। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, आपके क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजिंग एनर्जी की वैल्यू निकाल सकते हैं, किसके लिए, आपके टेट्राहेड्रल फील्ड के लिए, ठीक है ना। एक बार आप इसे भी नोट कीजिए। ओके, तो देखिए आज के लेक्चर में हमने सी एफ एस सी की वैल्यू फाइंड आउट की, ठीक है, किसके लिए, एक तो ऑक्टाहेड्रल फील्ड के लिए, ठीक है। उसके बाद हमने आपके टेट्राहेड्रल फील्ड को देखा कि वो क्या होता है, ठीक है, उसमें कैसे आपकी स्प्लिटिंग होती है, ठीक है ना, आपके ऑक्टाहेड्रल से कम स्प्लिटिंग होती है, ठीक है ना। वहाँ पे आपका कोई स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड और वीक फील्ड लिगेंड की तरह हम वर्क नहीं करते हैं, वहाँ पे आपके नॉर्मल विदाउट पेयरिंग आपके इलेक्ट्रॉन की फीलिंग होती है, ठीक है ना, क्योंकि आपका जो स्प्लिटिंग एनर्जी होती है वो क्या होती है, आपके कम होती है, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रॉन प्रीफर करता है आपके पेयर होने के बजाय आपके हायर वाले एनर्जी लेवल पे जाने के लिए, क्योंकि पेयर होने के लिए आपको पेयरिंग एनर्जी देनी पड़ेगी, वो होगी ज़्यादा, ठीक है, इसलिए वो आपका इलेक्ट्रॉन आपके अपर लेवल में जाना पसंद करेगा, ठीक है। उसके बाद हमने आपके स्प्लिटिंग एनर्जी की वैल्यू फाइंड आउट की, किसके लिए, ऑक्टाहेड्रल फील्ड के लिए, ठीक है। तो आज के लेक्चर को हम यहीं फिनिश करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे आपके जो स्क्वायर प्लेनर होता है, ठीक है ना, उसमें क्या हम कैसे स्प्लिटिंग करते हैं लिए, ठीक है, उसकी वैल्यू, उसकी, उसके बारे में हम बात करेंगे, सी एफ एस सी की वैल्यू, ठीक है ना। तो मिलते हैं फिर next lecture. Thank you very much.